हेलो दोस्तो मैं रविंदर चोपड़ आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल कार इलेक्ट्रोनिक बाजार में तो आज जो मैं आपके सामने सिस्टम लेकर आया हूं वो सिस्टम में प्रॉब्लम आ कि उस प्रॉब्लम का सुलूशन कस्टमर में को फोन करके कई बार ऐसा होता है कि हम नहीं छेड़ते बच्चे छेड़ देते हैं सिस्टम में कुछ ऐसी सैटिंग्स होती हैं जहां तक बाद में कैसे पहुचना है वह बड़ी प्रॉब्लम वाली बात हो जाती है तो यहां पर जो फेस हो रही है वो फेस हो रही है वीडियो से रिलेटिड है यदि हम वीडियो चला रहे हैं और ड्राइव कर इस तरीके की वार्निंग आ रही है आप देखिएगा वीडियो नहीं चल रही है वीडियो पीछे प्ले हो रही है साउंड आपको आ रहा होगा लेकिन आपको वीडियो शोनी हो लिए तो ऐसे में क्या करना है उसका सोलूशन हम लेकर आए हैं तो फटा फट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे भी कभी इस तरीकी किकलती हो तो आप इसको सॉल्व कर सकें लेकिन उससे पहले मैं बता दूँ ऐसा हो सकता है कि हर किसी एं एं एंटीके प्रोत सिम होता है कोई टीएस नाईन प्रोता है व उसके साफ्न सिस्टम की साटिंक होती है अभी मैंने आपके सामने वीनीं मैं अने शह तो ऋमर्फ ते ते सेटिइंग के अंदर हमने का सेटिंग धूननी हैं का सेटिंग धूननी घूंण विए कार सेटिंग रासेटिंग के अंदर हम क्लिक करेंगेИ तो यहां पर हमें कुछ अप्शन दिखाई दे तो इसमें से जो सबसे ओपर वाला option है वो आप देखेंगे कि mark है hand break deduction इसको हमें यहां से close कर देना है जैसे हम इसको close कर देंगे हमारी यह problem solve हो जाएगे और किसी setting को हमें नहीं छेड़ना है ताकि आपको बाद में कोई problem ना हो अगर आपको जानकारी नहीं है अब हम home page पर ज आएंगे और आप देखेंगे कि वीडियो अपनी पहले की तरह प्ले होने लग गई वा एरर शो होना बंद हो गया तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूरियेग आपका प्यार इसी तरीके से बना रहे थैंक्यू दोस्तों